प्यारे बच्चों, विनिंग एज स्टडी पॉइंट पे आपका स्वागत करते हैं। बच्चों, मैं आज आपको टेंथ क्लास के लिए पॉलिनोमियल चैप्टर, हिंदी में बहुपद की शुरुआत कराने जा रहा हूं, जिसमें बच्चों आपको बहुत तरह के टाइप के क्वेश्चंस और नई-नई चीजें इसमें सीखने को मिलेंगी। इस चैप्टर से आप पहले भी पूरी तरीके से अवगत हो चुके हैं, जिसमें नाइन्थ क्लास के अंदर और कुछ हद तक एट्थ क्लास के अंदर आपको ये चैप्टर पढ़ाया गया था, लेकिन उसकी रिवीजन करना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि जब हम इसकी रिवीजन करेंगे तभी हम टेंथ के चैप्टर्स को पूरी तरीके से कवर कर पाएंगे। तो पॉलिनोमियल्स क्या है, कैसे इसको और अच्छे तरीके से समझा जा सकता है, किस तरीके से इसके ऊपर हमें और काम करने की जरूरत है, और ये कैसे हम आसानी से सीख सकते हैं और पेपर में किस प्रकार के, एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन आपके सामने आएंगे, ये सारी चीजें हमें इसके अंदर पढ़नी है, जिसके अंदर से हम लोग एनसीईआरटी, आरडी शर्मा और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। अच्छा, सबसे पहले बात आती है कि पॉलिनोमियल्स में जो हमें पढ़ना है वो क्या पढ़ना है। तो बच्चों, सबसे पहले आपको ये पता करना पड़ेगा कि पॉलिनोमियल्स है क्या और पॉलिनोमियल्स के जो टर्म्स हैं वो बने कैसे हैं। इसके अगर मैं छोटी सी बेसिक बात करूं तो पॉलिनोमियल्स के दो बेसिक आधार हैं, दो बेसिक इसके बेसिस हैं। क्या बेस है भाई? एक वेरिएबल और एक कांस्टेंट। ठीक है बच्चों, जिसे हिंदी में हम इसे कहते हैं चरपद और इसे कहते हैं अचर पद। इन दो पदों से मिलकर कोई भी पॉलिनोमियल तैयार होता है, कोई भी पॉलिनोमियल तैयार होता है किन से मिलकर? वेरिएबल से और कांस्टेंट से। अगर आप देखेंगे कि चर और अचर पद की अगर हम बात करें तो भाई वेरिएबल कौन है? जिसकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ती है, जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी पड़ती है। और कांस्टेंट कौन है? अचर पद, यानी जिसकी वैल्यू हमें निकालने की जरूरत नहीं है, वो अपने आप में ही एक स्पेसिफिक वैल्यू है। ठीक है, जैसे आप कोई भी भाई हमें जैसे मान लीजिए x, y, z, a, b, आपने देखा है कई बार इस प्रकार से हम लोगों के सामने टर्म्स आती है और हम उनकी वैल्यू निकालते हैं। लेकिन जो पांच, छह, एक, दो, तीन, ये अपने आप में क्या स्पेसिफिक है, अपने आप में फिक्स है कि इनकी वैल्यू यही है। तो ये हमारे लिए कौन हो गए भाई? कांस्टेंट हो गए।
कांस्टेंट हो गए, अचर पद हो गए। और ये कौन है? चर पद, जिनकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है अकॉर्डिंग टू पॉलिनोमियल, बहुपद, कि भाई हम बहुपद को सॉल्व करेंगे, उसको हल करेंगे और फिर हम उसकी वैल्यू निकालेंगे कि x y z a b c d जो भी है उनको भाई क्या वैल्यू हमें फाइंड करके देगी, ठीक है। अच्छा, ये तो बात हुई कि भाई पॉलिनोमियल हमें पता है कि भाई वेरिएबल से और कांस्टेंट से कई बार मिलके बना है, ठीक है, कई तरीके से मिलके बना है। और अब अगर हम बात करें ये पॉलिनोमियल्स क्या है, कैसे है, क्या काम करता है, तो पहली बात अगर मैं कहूं पॉलिनोमियल्स जो है हमेशा अपने टर्म, डिग्री, इनके अकॉर्डिंग पे ही इनको वेरीफाई किया जाता है, इनको स्पेसिफाई किया जाता है। जैसे मैं एक छोटी सी बात कहूं, ठीक, जैसे आप अगर इनको नोट कर लिया हो आप, अगर आपने, तो देखिए मैं आपको बताता हूं। अगर एक छोटी सी बात कही जाए, पॉलिनोमियल्स को तीन बातों पर डिफाइन किया जाता है, तीन बातों पर डिफाइन हम कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। कौन कौन सी तीन बातें हैं ये? जैसे अगर मैं बात करूं टर्म की, ठीक है, टर्म की, तो इसके टर्म कौन कौन से हो सकते हैं? जैसे इनके पावर्स के ऊपर हम कर सकते हैं। अगर हम इनके पावर को, जैसे अगर मान लीजिए अकेला एक ही है, ठीक है, तो एक एक्स है, तो भाई हम कहेंगे इसे मोनोनोमियल, मोनोनोमियल, ठीक है। दो, अगर दो टर्म इसमें दिख रहे हैं, दो पावर दिख रहे हैं, तो हम उसे क्या कहेंगे? बाइनोमियल, ठीक है, इस तरीके से बाइनोमियल्स, इस तरीके से। और इसी प्रकार से बच्चों हम वेरिएबल के अकॉर्डिंग भी देखते हैं इसको, इसके अकॉर्डिंग देखते हैं, वेरिएबल के अकॉर्डिंग भी देखते हैं। जैसे अभी आपको देख, देखना आपके सामने टर्म्स आएंगी, ये थर्ड चैप्टर आएगा कि भाई टू वेरिएबल्स, वन वेरिएबल, ठीक है, तो one variable, one vari one variable, two variable, ठीक है, थ्री वेरिएबल, इस तरीके से इसको अलग किया गया है। अच्छा, और डिग्री के अकॉर्डिंग भी करते हैं बच्चों इसको हम, किसके अकॉर्डिंग? डिग्री के अकॉर्डिंग। अब डिग्री के अकॉर्डिंग कैसे? One degree, two degree, three degree, समझ रहे हो? तो ये वन डिग्री जैसे क्या, अब जैसे अगर मैं बात करूं one degree, two degree, three degree, तो यहाँ पे ये डिग्री पे क्या है कि जैसे x की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर थ्री, ये सब बच्चों क्या हो गई? डिग्री हो गई, कि जब हम उनके हाईएस्ट पावर को देख के उनको डिफाइन करते हैं। तो ये बच्चों हमारा पॉलिनोमियल है। इन्हीं चीजों को देख के हम बताते हैं कि हाँ जी सिंगल पावर है मोनोनोमियल, दो पावर है बाइनोमियल, ठीक है, तीन पावर है इस तरीके से ट्राइनोमियल, इस तरीके से, ठीक है। वन वेरिएबल एक एक्स अकेले अकेला दिया हुआ है, two variable x plus x plus y दिया हुआ है, एक्स प्लस जेड दिया हुआ है। डिग्रीज के अकॉर्डिंग उसको सेपरेट करते हैं कि भाई एक्स की पावर वन है, एक्स की पावर टू है, वाई जरूरी नहीं है x y a b c कुछ भी ले सकते हो आप। तो बच्चों ये सारे पॉलिनोमियल्स इन तीन पार्ट्स में हमने डिवाइड कर दिए हैं।
ठीक है, इसे आप थर्ड चैप्टर में पढ़ने को देखेंगे। ठीक है, डिग्रीज आप अभी ही पढ़ेंगे, टर्म्स आप अभी ही पढ़ेंगे, ये सारी चीजें अभी इसी सेकंड चैप्टर में आप टर्म्स और डिग्री तो आप इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। अच्छा, तो यहाँ तक की बात तो हुई क्लियर, लेकिन अब कुछ बच्चों का सवाल होगा कि सर ये है क्या, बायनोमियल मोनोमियल है क्या, वन टू थ्री डिग्री है क्या? तो इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी रखना जरूरी है। और वो जानकारी कैसे रखेंगे तो जरा ध्यान से देखिए। अच्छा, सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं, सबसे पहले ये देखिए, अब हम कहते हैं भाई मोनोमियल, मोनोमियल्स ये क्या है, मतलब हिंदी में क्या बोलेंगे इसे, क्या भाई, रेखिक बहुपद। क्या कहेंगे, रेखिक बहुपद। ठीक है, रेखिक बहुपद क्या है, रेखिक बहुपद है जैसे x plus three, x plus three, यहां पे आप देख सकते हैं x की पावर क्या है, वन है, तो ये क्या हो गया, मोनोमियल। साथ ही साथ एक हमारे पास x है, इसकी एक की वैल्यू निकालनी है। अच्छा, बाइनोमियल, अच्छा यहां बाइनोमियल, मोनोमियल, इस तरीके से क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, इसको ये भी कहते हैं बाइनोमियल को, बाइनोमियल को क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल भी कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं इसे, द्विघात, द्विघात बहुपद, समझ रहे हो, द्विघात बहुपद। जैसे x square plus five x plus six, ये हमारे लिए क्या हो गया, बाइनोमियल हो गया। ठीक है जी, क्या हो गया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो गया, जिसकी पावर क्या हो, मैक्सिमम दो हो, जिसकी मैक्सिमम पावर क्या हो, दो हो। ठीक है जी, और भी बहुत सारे। अब भाई ट्राइनोमियल भी हो सकता है, जिसे हम लोग भाई क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं। ठीक है, ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल, ठीक है, क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो बच्चों जब हम लोग पावर घात के आधार पर करते हैं तो ऐसे नाम बढ़ते चलते हैं, जिसे हम त्रिघाती, त्रिघाती बहुपद कहते हैं। क्या कहते हैं, त्रिघाती बहुपद। जैसे एक्स क्यूब, ठीक है, प्लस और क्या कर सकते हैं, ये a x cube b x square plus c x plus d, इस तरीके से लिख सकते हैं इसको। तो ये सारा क्या हो गया, त्रिघाती। तो बच्चों इस तरीके से हम लोग मोनोमियल्स, बायनोमियल्स, ट्राइनोमियल्स, जिसे हम लोग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, क्यूबिक पॉलिनोमियल, अगर पावर चार आ जाए तो क्या कहते हैं, बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ठीक है, अगर मान लीजिए पावर चार आ जाती है तो क्या कहते हैं इसे, बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है। वैसे इतने की जरूरत है नहीं आपको, मेनली यहां तक सॉल्व करना है, बाकी डिवीजन में जब आएंगे तब बात करेंगे। फिलहाल आप ये देख सकते हैं कि हमने ये देखा कि बच्चों पॉलिनोमियल्स क्या चीज है। पॉलिनोमियल वो है जब हमें किसी टर्म के पावर के आधार पे, घात के आधार पे उसको डिफर करना यानी डिफरेंस करना आ जाए। तो जैसे हमें दिख गया कि भाई एक पावर दिखी x के ऊपर या y के ऊपर या z के ऊपर या a के ऊपर या b के ऊपर, तो मोनोमियल। हमें दो दिख गया बाइनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, द्विघात बहुपद, कुछ भी। पावर मैक्सिमम तीन दिख गया तो मैक्सिमम पावर को देखना आपको, मैक्सिमम पावर आपको तीन दिख गया तो आपने क्या बोल दिया, ट्राइनोमियल या क्यूबिक पॉलिनोमियल, या हिंदी में क्या बोल सकते हैं उसे, त्रिघाती बहुपद। तो बच्चों ये हो गया हमारे क्या पॉलिनोमियल्स के प्रकार, कि हम पॉलिनोमियल्स को आखिर कैसे लिख सकते हैं। तो इसको नोट कीजिए, फिर मैं आपको इसके आगे भी बताता हूं, ठीक है। अच्छा, अब आपने अगर इसको नोट कर लिया हो तो मैं आपको एक बात और बता दूं कि हम किसी भी पॉलिनोमियल को लिखने के लिए कुछ अलग टाइप्स की ज-, की जरूरत होती है। जैसे हम कई प्रकार से लिखते हैं, जैसे ऐसे मोस्टली आपने पॉलिनोमियल्स को ऐसे लिखा हुआ दिखा होगा, जिसे हम पढ़ते हैं एफ ऑफ एक्स। क्या पढ़ते हैं? F of x. और जरूरी नहीं आपको ऐसे मिले, बहुत तरीके से भी ये पॉलिनोमियल देखने को मिल सकता है। आर एक्स भी मिल सकता है, क्यू एक्स भी मिल सकता है, पी एक्स भी मिल सकता है, जी एक्स में भी मिल सकता है। तो ये क्या है, जैसे मान लीजिए मैंने एक इक्वेशन ले ली x square minus five x plus six, ये ले लिया। यहां पे कोई और वैल्यू ले ली एक्स प्लस थ्री, ठीक है। यहां पे कोई और वैल्यू ले ली वाई, वाई प्लस में ये वाई माइनस सिक्स, ऐसे ले लिया, ठीक है। यहां कुछ और वैल्यू ले ली भाई एक्स स्क्वायर प्लस या ऐसे ले लो minus two x plus three, इस तरीके से ले लो, ठीक है, इस तरीके से ले लो। तो ये सारे इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। अच्छा, अब इसको इस तरीके से लिखने की जरूरत क्या है, इसको इस तरीके से लिखने की जरूरत क्या है? सबसे पहली बात भाई, हर चीज को किसी प्रकार से अगर लिखा जाता है तो उसको लिखने की एक जरूरत भी पता होनी चाहिए हमें, समझ रहे हो बच्चों? अगर हमें ये बात नहीं पता है कि हम उसे क्यों लिख रहे हैं तो फिर हमें आगे जाके इन सब चीजों को निकालने में, आंसर निकालने में बहुत दिक्कत होती है। तो जरा ध्यान से समझेंगे। तो बच्चों अगर मैं बेसिक बात करूं कि इनको ऐसे लिखने की जरूरतें क्यों पड़ती हैं। अच्छा, आप लोगों ने एट्थ में और नाइन्थ में जब इनके आंसर्स निकाले थे तो इनके आंसर्स को आपने क्या कहा था? इनके आंसर्स को आपने नाम दिया था जीरोस। क्या नाम दिया था बच्चों? जीरोस। हिंदी में क्या नाम दिया था? शून्यक।
क्या नाम दिया था? शून्यक। क्या नाम दिया था बच्चों इसका? शून्यक, जीरोज नाम दिया था। अच्छा, क्यों आप लोगों ने इसका नाम जीरोज दिया था? क्या ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी आप लोगों को कि भाई जीरोज नाम देना पड़ गया इसे, कुछ और भी दे सकते थे, ठीक है। वैसे तो आप लोग कहते हो कि नहीं जी ये तो रूट्स है, मूल है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको जीरोज बोलना पड़ा, क्यों? बहुपद के चैप्टर में आपको इसे जीरोज बोलना पड़ा, तो क्यों बोलना पड़ा ध्यान से देखेंगे। क्योंकि बच्चों आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में ये चीज देखी थी कि कोई ऐसी वैल्यू यहाँ पे पुट करो जिसकी वजह से ये जीरो बन जाए। याद आया? कोई ऐसी वैल्यू यहाँ पर पुट करो जिससे क्या बन जाए, जीरो बन जाए। करते थे या नहीं करते थे? हाँ भाई, पहले वन रख के देखा, फिर माइनस वन रख के देखा, फिर टू रख के देखा, फिर माइनस टू रख के देखा, जिस भी वैल्यू पे जीरो आ जाता था बस वही उसके लिए क्या होता था, जीरोस होता था। याद आ रहा है सभी बच्चों को? जैसे चलो अब मैं अगर इसी की बात करूँ, इसी की बात करूँ तो हाँ जी, अगर यहाँ पे मैं क्या रख देता हूँ, टू रख देता हूँ, इसको ले लो एफ ऑफ एक्स, इसको पढ़ते हैं बच्चों एफ ऑफ एक्स, इसको आर ऑफ एक्स, इसको क्यू ऑफ एक्स, इसको पी ऑफ एक्स, या ठीक है। चलिए अब जैसे ये है तो मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि अगर मैं बच्चों इसमें टू पुट कर देता हूं, क्या पुट कर देता हूं, टू, क्या पुट कर देता हूं बच्चों, टू, तो बड़े आराम से ये क्या बन जाएगा, छह चार दस माइनस दस बराबर जीरो। आया कि नहीं आया बच्चों जीरो? ठीक है, तो यानी मैंने ये देखा कि जैसे ही मैंने यहाँ पे टू पुट किया तो यहाँ पर आंसर क्या आ गया, जीरो आ गया। तो इसका मतलब मेरे लिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, शून्य क्या आ जाएगा, जल्दी बताओ बच्चों। यहाँ पे मेरे लिए शून्य कहीं क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अच्छा, लेकिन मैक्सिमम पावर तो यहाँ पर कितने हैं, दो, तो कोई एक और वैल्यू भी बन सकती है। यहाँ पे बच्चों थ्री रखने पे भी आ जाएगा। कुछ बच्चों के माइंड में चल रहा होगा कि सर थ्री रखने पे भी तो आ जाएगा, तो बच्चों डेफिनेटली आ जाएगा। थ्री का स्क्वायर आप देख सकते हैं nine fifteen six, nine and six, fifteen minus fifteen, answer zero. तो इसका मतलब इस पॉलिनोमियल का, इस पॉलिनोमियल के दो जीरोस हैं। कौन कौन है, एक तो टू है और एक थ्री है, जिसको पुट करने पे इनकी वैल्यू क्या बन जाती है, जीरो बन जाती है। इसी प्रकार से यहाँ पे क्या होगा, माइनस थ्री, यहाँ पे क्या होगा, सिक्स। आप देख सकते हैं बच्चों कि हमें यहाँ हमें हम क्या करना है, ये हिस्सा देख रहे हो, ये हिस्सा जितना भी है ये पूरा, अब आपको समझ में आ गया होगा कि जीरोस क्या है। तो बच्चों जीरोस क्या है, आपको मैंने बता दिया कि वैल्यू पुट करने के बाद, वैल्यू पुट करने के बाद, वैल्यू पुट करने के बाद जब भी हमें वैल्यू पुट करने के बाद जब भी हमें जीरो मिलना शुरू हो जाए तो वही हमारे लिए क्या है, जीरोस है, वही हमारे लिए क्या है, जीरोस है। अच्छा, यहाँ तक क्लियर हो गया सभी बच्चों को कि हाँ जी एफ ऑफ एक्स कौन है, आर ऑफ एक्स कौन है, क्यू ऑफ एक्स कौन है। ये बच्चों पॉलिनोमियल को लिखने का तरीका है।
जहां पे हम कोई वैल्यू पुट करके ये पता लगाते हैं कि हाँ जी किस वैल्यू को पुट करने से इनका आंसर जीरो बन जाएगा। यहां तक क्लियर हो गया सभी बच्चों को? तो ये हमारा क्या है बच्चों, पॉलिनोमियल है। ये हमारा क्या है, पॉलिनोमियल है। और इसी प्रकार से पॉलिनोमियल चलता चला जाएगा और पॉलिनोमियल को हमें क्या करना होगा, यहां से ओवर करना होगा। अच्छा, अब इसके बाद अभी क्लास खत्म नहीं हुई बच्चों, अभी और बहुत कुछ है, ठीक है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आखिरकार इसके जीरोस आपको क्या हेल्प करने वाले हैं, ठीक है। तो जरा ध्यान से देखिए कि आखिरकार जीरोस अब क्या करने वाला है, ठीक। अच्छा, अब बच्चों ध्यान से देखना जरा, बात किसकी चल रही है, जीरोस की, ठीक है। अच्छा, अगर ध्यान से देखिए जीरोस बच्चों, अगर मैं कोई भी, अभी सबसे पहले मैं एक बेसिक इक्वेशन ले रहा हूं, मैं एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ले रहा हूं, हिंदी में द्विघात बहुपद ले रहे हैं भाई, ठीक है, द्विघात बहुपद ले रहे हैं, जिसमें बच्चों जीरोस के लिए बात की गई। तो बच्चों मैं आपको यह बता दूं, दो तरह के जीरोस होते हैं। एक होते हैं सम ऑफ जीरोस, शून्यकों का योग, और एक होता है बच्चों प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ध्यान से देखो जरा, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल। जरा ध्यान से देखना बच्चों, क्या समझाना चाह रहा हूं मैं इसमें, ठीक है। इसमें समझाना क्या है, सबसे पहले अगर हम बात कर रहे हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की, तो आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होना चाहिए, और वो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मान लीजिए आपके पास ये है a x square plus b x plus c, या आपके पास एक क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, या आपके पास क्या है, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। समझ में आ रही है बात? अच्छा, अब जब आपके पास ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आ चुका है तो हमें इसमें से दो आंसर निकालने हैं। क्यों दो आंसर निकालने हैं? क्योंकि मैं पहले भी बात कर चुका हूं बच्चों कि x के ऊपर कितना है, स्क्वायर है, x के ऊपर कितना है, स्क्वायर है, और जब x के ऊपर स्क्वायर होगा तो इसका मतलब आंसर भी इसके कितने होंगे, दो होंगे। अच्छा, अब ये जब दो आंसर हैं इसमें, तो वो दो आंसर कौन कौन से हैं, याद रखिएगा बच्चों, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में जो दो आंसर निकलेंगे, जो दो वैल्यूज निकलेंगी, जो दो जीरोस निकलेंगे, वो कौन कौन से होंगे? एक तो होगा सम ऑफ जीरो, शून्यकों का योग, और एक होगा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, जिसे हम कहेंगे शून्यकों का गुणनफल, जिसके लिए आपको एक बेसिक फॉर्मूला प्रोवाइड किया जा रहा है कि अगर आपके पास, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं, अगर आपके पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, अगर आपके पास क्या दिया हुआ है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, द्विघात बहुपद दिया हुआ है, तो आप सम ऑफ जीरोस, शून्यकों का योग कैसे निकालेंगे? आंसर है minus b upon a, minus b upon a. अब ये बी कहां से लिया जाएगा भाई? एक्स के साथ जो भी होगा वो बी होगा और एक्स स्क्वायर के साथ जो भी होगा वो ए होगा। माइनस कहां से आया? फॉर्मूला है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, शून्यकों का गुणनफल। हाँ जी, गुणनफल का फॉर्मूला क्या है? सी अपॉन में ए। सी कौन है? बिना एक्स वाला। ए कौन है? एक्स स्क्वायर वाला। बस इतना सा ध्यान रखना है आपको और आंसर आपके सामने। मेरी बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को? क्लियर हो गया है? ठीक। अब इनको हमें सॉल्व करना है और आंसर पता लगाना है कि आखिरकार सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या है। ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको एक एक करके बहुत सारे क्वेश्चंस सॉल्व करवाना शुरू करूंगा जिसमें आपको यह पता लगेगा कि हाँ जी हमें किस प्रकार से क्वेश्चंस को टैकल करना है, सॉल्व करना है और आंसर कैसे निकालना है। तो फटाफट इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आपके सामने मैंने ये तीन पॉलिनोमियल्स, जिसे हम लोग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहेंगे, ये लिखे हैं मैंने आपके सामने, ये तीन क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ठीक है बच्चों, और ये तीनों क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में आपको करना क्या है, क्वेश्चन क्या दिया गया है। क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि आप इन तीनों को सॉल्व करके इनके जीरोस निकालिए और इनके जीरोस निकालने के बाद इनको वेरीफाई कीजिए कि जो आपने आंसर निकाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही है। अच्छा, जीरोस निकालते कैसे हैं हम लोगों ने सीख लिया है। कौन सी क्लास में? नाइन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में, इनमें सीखा है हमने। उसी चीज को हम दोबारा यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। अब वेरीफाई कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। पहले इसके आंसर निकालिए आप। मैं सबसे पहले बात करूंगा इस वाले की। दिख रहा है आपको two x square minus eight x plus six, ये हमें दिया हुआ है और कहा गया है कि इसे सॉल्व कीजिए, इसका आंसर निकालिए, जीरोस निकालिए, सॉल्यूशन निकालिए, रूट्स निकालिए, कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, और फिर इसे वेरीफाई कीजिए। चलिए ठीक है जी, आपको पता है कि अगर हमें किसी भी पॉलिनोमियल को सॉल्व करना है, उसका जीरोस निकालना है, तो हमें या तो इसमें वैल्यू पुट करके काम करना पड़ेगा, ठीक है, या तो हम इसको इक्वेशन बना के सॉल्व कर सकते हैं। समझ रहे हो बच्चों? तो इक्वेशन कैसे बनाया जाता है किसी भी पॉलिनोमियल को? अगर हम किसी पॉलिनोमियल के आगे इक्वल टू जीरो लिख दें तो वो एक इक्वेशन बन जाता है। क्या बन जाता है बच्चों? इक्वेशन बन जाता है। अब बात आती है कि पॉलिनोमियल सॉल्व कैसे किया जाए। तो बच्चों पॉलिनोमियल सॉल्व करने का तरीका आप लोग पहले जो सीख चुके हैं वो ये है कि एक्स स्क्वायर के आगे वाले नंबर को और सबसे आखिरी वाले नंबर को आपस में मल्टीप्लाई कीजिए। एक्स स्क्वायर के आगे वाले नंबर को और सबसे आखिरी वाले नंबर को आपस में क्या कीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए। और मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास जो रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, छह दूनी बारह। इसका बच्चों फैक्टर बनाओ, आप फैक्टर बनाओगे टू सिक्स थ्री, इसे आप टू से ही जाएगा, टू थ्री थ्री वन। अच्छा, अब मुझे इनको ऐसे सॉल्व करना है कि मुझे बीच में क्या मिल जाए, एट मिल जाए। बीच में क्या मिल जाए, एट। तो ध्यान से सुनिएगा बच्चों, तो मुझे दिखाई दे रहा है कि भाई थ्री टू जा सिक्स और ये टू, क्या सिक्स और टू को ऐड करने पे एट नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। लेकिन प्यारे बच्चों एट हमारे पास यहां पे है कैसा, माइनस का। अच्छा, तो इसके लिए कुछ जरूरी बात समझाना चाहूंगा मैं, पहले ध्यान से देखना सभी बच्चे। बच्चों इस चीज को ध्यान से देखना क्यों जरूरी है, पहले मेरी बात को ध्यान से सुनिए। अगर आपके सामने कभी भी दो नंबर प्लस के बनते हैं, दो नंबर किसके बनते हैं, प्लस के, ठीक है, दोनों नंबर प्लस के हैं और वो आपस में भी प्लस हो रहे हैं, तो हमेशा वैल्यू क्या होगी भाई, हमेशा वैल्यू जुड़ेगी। चलो इतने इतने ज्यादा डिफिकल्ट लैंग्वेज में नहीं करते, सीधी सिंपल सी बात, अगर आपको वैल्यू बढ़ानी है तो हमेशा सेम साइन के होंगे, ठीक है, यानी अगर दो साइन सेम है तो हमेशा वैल्यू क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। मेरी बात को ध्यान से सुनना, देखो कैसे। मान लीजिए आपके पास प्लस का थ्री है और मान लीजिए आपके पास प्लस का फाइव है, तो आप बिना सोचे समझे तुरंत लिख देंगे कि हाँ जी तीन प्लस पांच बराबर आठ। लेकिन अगर आपके पास माइनस का थ्री है और माइनस का फाइव है तब भी आप क्या लिखेंगे, माइनस का आठ। लिख रहे हैं कि नहीं लिख रहे? यानी आपको वैल्यू यहां पे क्या दिखाई दी, पांच और तीन को जोड़ा आपने आठ, और माइनस पांच और माइनस तीन को जोड़ा तब भी क्या आया, माइनस आठ। देखो वैल्यू मैं मानता हूं कि भाई माइनस पांच माइनस तीन से वैल्यू जो है माइनस आठ छोटी है, आप इस नजरिए से मत देखो इसको, आप इस नजरिए से मत देखो, आप किससे देखो, आप इसको इस हिसाब से देखो बच्चों, आप इसको इस हिसाब से देखो कि हमारे पास जो यहां पे वैल्यू आई, हमारे पास जो यहां पर वैल्यू आई वो वैल्यू क्या है बच्चों, बढ़ती हुई दिखी, यानी तीन से और पांच से ऊपर की तरफ जाती हुई दिखी, ठीक। तो बस हमें ये देखना है कि अगर वैल्यू प्लस में है, ठीक है, चाहे माइनस में है, लेकिन साइन दोनों सेम होने चाहिए। अगर साइन दोनों सेम है, ये भी प्लस का ये भी प्लस का तो भी बढ़ेगी, ये भी माइनस का ये भी माइनस का तो भी बढ़ेगी। लेकिन बच्चों अगर मान लो साइन जैसे ये है, अब आठ लिख सकते हो आप, अब आठ नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि बच्चों एक साइन है प्लस का तो दूसरा साइन है माइनस का, मतलब अपोजिट साइन। सेम साइन पे वैल्यू क्या होगी? बढ़ेगी। अपोजिट साइन पे वैल्यू क्या होगी? घटेगी। वैल्यू क्या होगी? घटेगी। जैसे अब ये पांच है और ये तीन है तो भाई घटेगी। तो पांच और तीन में कितने का डिफरेंस होता है? दो का। अब बात आती है साइन कौन सा लगा है, प्लस का या माइनस का। तो मैं बता चुका हूं कि भाई अगर जो वैल्यू बड़ी है उसके साइन को लगाया जाता है। तो फाइव क्या है यहाँ पे बड़ा है, तीन यहाँ पे छोटा है, तो फाइव के पास प्लस है तो प्लस का टू। और मान लीजिए ये होता तो क्या लगाते? तब भी लगाएंगे टू, लेकिन साइन किसका होगा? माइनस का। क्यों? क्योंकि फाइव के पास जो, यानी जो फाइव है अपने आप में एक बड़ी वैल्यू है जिसके पास साइन कैसा है? माइनस का, इसलिए माइनस का टू। तो देखो ये प्लस ये माइनस, अपोजिट साइन है तो वैल्यू क्या हो गई? घटेगी। प्लस माइनस वैल्यू क्या होगी? घटेगी। दोनों साइन सेम है यानी इसमें प्लस प्लस बढ़ेगी, माइनस माइनस बढ़ेगी। समझ में आ गई बात? तो यानी जब भी आपको वैल्यू बनानी हो बढ़ा के, वैल्यू बनानी हो घटा के, तो आपको क्या देखना है? बढ़ानी हो तो दोनों साइन सेम रखने हैं, घटानी हो तो दोनों साइन क्या रखने हैं? अपोजिट। अब वो आपको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखना है कि आपको बढ़ाना कैसे है और घटाना कैसे है। तो जैसे इसमें देखिए, हमें इसमें आठ चाहिए तो छह और दो आठ चाहिए, बढ़ाना है, लेकिन साइन कैसा चाहिए? माइनस का। तो दोनों साइन हम कैसा लेंगे? माइनस का साइन लेंगे। मेरे बच्चों को समझ में आ रहा सभी को? सिक्स माइनस का एक्स, टू माइनस का एक्स। अब देखो हो गया ना माइनस माइनस, एट प्लस सिक्स बराबर जीरो। ठीक है, अब इन दोनों में कॉमन क्या आएगा बच्चों? अच्छा, अब कुछ बच्चों को कॉमन लेने में बहुत दिक्कत आती है। तो बच्चों कॉमन जो लेते हैं ना, कॉमन हम अकॉर्डिंग टू भाई टेबल कि कौन से किसके टेबल में आता है। अब जैसे मुझे कॉमन दिख रहा है, कॉमन के मान मतलब होता है कि भाई क्या सेम है एक दूसरे में, ठीक है, क्या सेम है एक दूसरे में, ठीक है। जैसे ये वाला हाथ मेरे इस वाले हाथ के एक जैसा दिख रहा है, तो भाई ये मेरे लिए क्या हो गया? कॉमन हो गया, ठीक है। तो इसलिए जो एक जैसा दिखे उसमें उस चीज को बाहर निकालो। तो अगर हम इन दो के अंदर देखें तो क्या क्या कॉमन आ रहा है? एक तो देखो x तो कॉमन आ ही रहा है, x तो एक जैसा दिख ही रहा है, लेकिन देखो टू और सिक्स, अरे भाई सिक्स को भी तो हम लिख सकते हैं थ्री टू जा सिक्स, इसका मतलब सिक्स के अंदर थ्री भी छुपा है और टू भी छुपा है, तो इसका मतलब हम क्या निकाल लेंगे? टू। जब हम टू और एक्स को निकाल लेंगे तो एक एक्स बच गया माइनस। अच्छा सिक्स में से क्या निकाल चुके हैं हम? टू निकाल चुके हैं और एक्स निकाल चुके हैं, तो बचा क्या? थ्री। समझ रहे हो? अच्छा अब इन दोनों की बात आती है। अच्छा जो चीज आपने यहां लिखी है ना वही चीज आपको यहां पे भी लिखनी है, ये बात हर बच्चे को पता है। अच्छा क्यों लिखनी है? क्योंकि ये दोनों चीजें सेम होनी चाहिए। अच्छा अब ये सेम कैसे बनी होगी? जरूर यहां से टू कॉमन निकाला होगा तभी तो एक्स बच गया, और यहां सिक्स में से भी टू निकाला होगा तभी तो थ्री बच गया। लेकिन बच्चों एक समस्या है, क्या समस्या है? कि पहले यहां एक्स था माइनस का, लेकिन यहां एक्स हो गया प्लस, यहां सिक्स है प्लस का, लेकिन यहां होके हो गया माइनस। तो ऐसा कैसे? क्योंकि बच्चों हमने ना एक काम जबरदस्ती किया है, और वो जबरदस्ती काम हमने क्या किया है, माइनस का टू कॉमन निकालना। क्यों निकालना कॉमन? क्योंकि बच्चों जब हम माइनस का टू कॉमन निकालेंगे, ध्यान से सुनना, माइनस का टू कॉमन निकालेंगे तो जब भी हम माइनस का जबरदस्ती कोई चीज कॉमन निकालते हैं ना, तो सामने वाला उसका अपोजिट साइन का बन जाता है। जैसे यहां से माइनस टू जैसे ही हमने कॉमन निकाला तो इसके साथ वाला क्या बन गया, प्लस, और प्लस वाला क्या बन गया, माइनस। ऐसा क्यों? क्योंकि जब ये वापस अंदर जाएंगे तो इसको माइनस का और इसको प्लस का करते हुए जाएंगे, इसलिए हमें ये कॉमन लेना पड़ा। ठीक, तो ध्यान रखिए बच्चों कि ये ब्रैकेट वाली चीज हमेशा क्या होनी चाहिए, सेम। तो ये आपको देख लेना है कि क्या हमें माइनस कॉमन लेने की जरूरत पड़ रही है, कभी कभार पड़ती है, कभी कभार नहीं पड़ती है। तो इक्वल टू जीरो। अच्छा, अब ये दोनों तो है ही सेम, तो यहां लिखिए। अब इन दोनों को एक इसको आपस में मिला के लिख दीजिए। ठीक है, अब एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के बराबर। चलिए, तो ये माइनस का थ्री इधर आके प्लस टू एक्स, माइनस का टू इधर आके प्लस का टू, ये भाई ये टू इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, कैंसिल आउट वन, तो यानी x की वैल्यू वन और x की वैल्यू थ्री। तो हमारे पास ये दो वैल्यू आई है बच्चों, हमारे पास x की ये दो वैल्यू आई है, एक आई है थ्री, एक आई है वन, एक आई है थ्री, एक आई है वन। ठीक है, तो ये हमें निकाल लिया आंसर। अच्छा, अब कहेंगे सर वेरीफाई करके दिखाओ, तो मैं अभी वेरीफाई नहीं करूंगा, अभी आपको मैं इस टाइप के कम से कम दस पंद्रह बीस क्वेश्चन कराऊंगा। जब आप ये चीज सीख जाओगे फिर मैं वेरीफाई कराना शुरू करूंगा। तो ध्यान कीजिए, एक एक करके इनके आंसर अपने पास रखिए और थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ते जाइए, ऐसे थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ते जाइए। ठीक है, और जब ऐसे जगह छोड़ते जाओगे, कम से कम कितनी छोड़ दोगे आप, सात आठ जगह, सात आठ लाइनें छोड़ दो। ठीक है, सात आठ लाइनें छोड़ दो, और वो सात आठ लाइनें छोड़ने के बाद मैं दिखाऊंगा कि इसको वेरीफाई कैसे करते हैं। समझ में आ रही है बच्चों? ठीक है, चलो अब अगर ये क्लियर हो गया तो इस वाले को देखो, इस वाले को देखो, ठीक, इसको देखो। हाँ जी, अब ये आता है, फिर से मैंने बताया पहले पॉलिनोमियल सॉल्व करने से पहले क्या करेंगे, जीरो के बराबर रखेंगे, रख दिया जीरो के बराबर। अच्छा, जीरो के बराबर रखने के बाद क्या करेंगे, आगे वाले को और लास्ट वाले को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तीन दूनी क्या बन गया, छह। अब मुझे क्या चाहिए, फाइव, मैं इसको ब्रेक करूंगा, टू थ्री थ्री वन। हाँ भाई, थ्री और टू फाइव होता है, बिल्कुल होता है। फाइव मुझे कैसा चाहिए, प्लस का, और थ्री और टू भी क्या होते हैं, फाइव, तो दोनों कैसे रखेंगे, प्लस, सेम साइन रखेंगे, अभी अभी बताया कैसे रखेंगे, सेम साइन रखेंगे, कुछ भी रख लो, three plus two x minus two. ठीक, नहीं ऐसे सॉल्व नहीं होगा क्योंकि यहाँ माइनस का है। तो बच्चों ये जाएगा सिक्स वन जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स माइनस वन फाइव होता है, सिक्स माइनस वन क्या होता है, फाइव होता है। ठीक है, तो ये रखेंगे six x minus one x, क्योंकि भाई हमें फाइव चाहिए। अब कुछ बच्चे कह रहे होंगे कि हाँ जी सर आपने क्यों नहीं लिया थ्री और टू, तो बच्चों अगर आप थ्री और टू ले लोगे तो यहाँ देखो ना, अगर आप थ्री और टू ले लोगे तो यहाँ माइनस का और बाकी सारे किस में रहेंगे, प्लस का, तो अलग डिफरेंस हो जाएगा। अच्छा, तो अब यहाँ देखिए इन दोनों में क्या कॉमन आएगा, एक तो थ्री तो आ ही रहा है, क्यों? क्योंकि सिक्स क्या होता है, थ्री इंटू टू, ठीक है, तो थ्री तो आ ही रहा है, साथ में एक्स, तो थ्री निकल गया, एक्स निकल गया, बचा एक्स। हाँ जी, यहां से क्या निकल गया, यहां से निकल गया एक्स और क्या निकल गया थ्री, तो बचा क्या टू। अच्छा, माइनस एक्स और माइनस टू, माइनस एक्स और माइनस टू में तो भाई कुछ कॉमन है ही नहीं, तो जब कुछ भी कॉमन ना आए तो भाई इतना तो पता है हमें कि x प्लस टू चाहिए, हमें क्या चाहिए, x प्लस टू चाहिए। तो जब कुछ भी कॉमन ना आए तो हम कॉमन क्या लेते हैं, वन। तो हम क्या कॉमन लेते हैं, वन। लेकिन बच्चों मैंने x को भी जबरदस्ती क्या बनाया, प्लस का, और टू को भी जबरदस्ती क्या बनाया, प्लस का। तो आपको पता, अभी थोड़ी देर बात की पहले हमने कि भाई जब भी हम किसी चीज को जबरदस्ती साइन चेंज करते हैं तो इसका मतलब हमें कॉमन क्या निकालना पड़ेगा, माइनस बराबर जीरो। ठीक है, चलिए अब इसको तो साथ में लिख देंगे x प्लस टू और इन दोनों को साथ में लिख देंगे थ्री एक्स माइनस वन बराबर जीरो। अब एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के बराबर, प्लस का टू इधर आके माइनस का टू, माइनस का वन इधर आके प्लस, और ये थ्री इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, तो x is equal to one upon में थ्री। तो बच्चों ये हो गया आपका क्या, दो जीरोस आ गए किसके, इस वाले बहुपद के, पल्ले पड़ी बात, ठीक। अच्छा, इस वाले को सॉल्व करके दिखाइए मेरे को जल्दी से, इस वाले को सॉल्व करके दिखाइए, फिर मैं इसको भी सॉल्व करता हूं। चलिए, तो आपने ये सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या है देखते हैं भाई, इसके आगे कुछ नहीं है तो क्या है वन, और ये टेन, वन और टेन की मल्टीप्लाई करेंगे क्या बन जाएगा टेन, ठीक है। यहाँ पे कर रहा हूं मैं, अब ब्रेक कीजिए, two five five one, five और टू सेवन होता है, लो जी काम बन गया, two x plus five x plus ten बराबर जीरो। क्या कॉमन आ रहा है दोनों में, एक्स, एक्स प्लस टू। इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, फाइव, एक्स प्लस टू। अच्छा कैसे, क्योंकि फाइव टू जा टेन, ठीक है। अब x प्लस टू को एक बार, x प्लस फाइव को एक बार, ठीक है। तो x प्लस टू बराबर जीरो, x प्लस फाइव बराबर जीरो। ये प्लस का टू इधर आके माइनस, प्लस का फाइव इधर आके माइनस, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से आपको मैंने ये क्वेश्चंस करवा दिए हैं तीन, अभी सिर्फ तीन क्वेश्चन करवाए हैं, और इन तीनों क्वेश्चनों के बाद आप छह छह सात सात आठ आठ लाइनें छोड़ दो, कम से कम आठ लाइनें छोड़ दो। क्यों छोड़ दो? क्योंकि अभी वेरीफाई करना बाकी है, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ आपको आंसर निकालना शुरू करवाया, अगली क्लास में कम से कम इसके हम दस से पंद्रह क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन के आसपास करेंगे, ठीक है। मैं चाहता हूं कि आप लोगों को ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना जो है, पॉलिनोमियल को सॉल्व करना अच्छे से आ जाए, क्योंकि बच्चों की सबसे बड़ी मुसीबत, सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि टेंथ के बच्चों को शुरुआत में इन चीजों को सॉल्व करने में बड़ी परेशानी आती है। तो आप टेंशन मत लो, जब तक मैं हूं तो आप लोगों को इसमें कभी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। फिलहाल अभी आपको ये टाइप सिखा दिया गया है, आगे के चैप्टरों में एक और टाइप है इसी का, इसी का एक एक और इजी तरीका है जो कि आपको सिखाया जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल इस चीज को भी सीखो क्योंकि ये भी सीखना बहुत जरूरी है। तो नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे इनको सॉल्व करने की, ठीक है। तो कम से कम नेक्स्ट क्लास में 15-20 क्वेश्चन ऐसे और होंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्लास का इंतजार करते हैं। अगली क्लास आपके एज पर शेड्यूल चलती रहेगी, ठीक है। चलिए बाय।